कि अंदुलन के लिए जगा नहीं देगी मैं जेल से बाहर नहीं निकलूंगा मुझे ऐसे लगा ये आदमी दुनिया में जो भी सोचे वो कर सकते हैं भारत माता की जैब बोलते से ही सारा देश जीस आदमी के पीचे खड़ा हो जाता था ऐसे आदमी ऐसे राइटरःज करेक्टर मुझे ये सोचने पर मजबूर कर दिया कि ऐसी क्या टाकद है इस सक्षत में क्या खासियत है जिसके एक आवाज में इतनी मांदारी है इतनी सचा ही है कि सारा देश अनना करने लगा था और वो रिजन था कि मेरे अंदर के राइटर को ऐसा लगा कि अगर इनकी जर्नी में खोच पाऊं तो एक फिल्म बन सकती है जब मैंने जर्नी खोजनी शुरू की सवा साल देड़ साल में बिंगार रालेगन तिहार जेल काफी जगा गय जो है यह इंडिपेंडंस के बाद की भारत की आजादी के बाद की भारत की स्टोरी है भारत का जो रियल विकास है उसकी स्टोरी अन्ना जी की जो सक्सेस है अन्ना जी की जो शक्सियत है वह हिंदुस्तानी मिट्टी की सक्सेस है हम सब लोग सक्सेस की पीछे भागते लेक नहीं होती है तो वो सक्सेस एक ऐसी शक्सियत जो हमारे देश के नौजवानों को एक हीरो की जरूरत है जो फिर से हमें एक बार हमारे हिंदुस्तानियत की बाद दे वो शक्सियत अन्ना जी में है मुझे पूरा विश्वास है कि यह फिल्म देखने के बाद हमारे देश का न मैं थो सिरफ एक्सपीरियंस किया है मैं तो यह सोचता हूं अना जी ने जिन्दगी कैसी जी होईगी सब जब मैं शूटिंग करता था हम तो एक दो दिन शूटिंग करते थे मैं सोचता था अना जीने इतने साल यह कैसे गुझळ होंगी एवरी मुमेंट हमने बहुत लब वो जरनी जब शूट करते थे हम वो हम काफी बाद में लेंद में डिसकस करेंगे पांच साल होए यह सपना देखा आज यह सपना पूरा होने को है अभी आप लोगों ने ट्रेलर देखा बहुत से लोगों की महनत होती है इस सिनेमा बनने के कीजिए आज मैं अपने टेकनिशियंस का अपने अक्टर्स का थैंक्यू कहना चाहता हूं फिल्म सिर्फ कलाकारों से नहीं बनती है फिल्म बनने को बहुत सा पैसा लगता है एक स्ट्रॉंग प्रोडूसर की जरूरत होती है जो फिल्म को बैक करे स्पेशली अन्ना जैसी को बैक करे क्योंकि जैसे सभी लोग बोलते कि ऐसी फिल्में सालों में एक बार आती है तो उसका उस फिल्मों को बनाने का में अलग होती है तो मैं इस वक्त हमारे इस फिल्म के निर्माथा मनी जी जैन को मैं सादर यहां आवान करता हूं प्लीज आईए और अपने दो कि सभी को प्रादाम करता हूं अना जी का आशिरवाद पुने अपेख्षत है और सरसांक पूरीजटी उनका मैं स्वागत करता हूं आप क्या जानना चाहेंगी मुशे आप अपने एक्सपिरियंस बिदा अज़ा अज़ा प्रिदियूसर वात यूर एग्सपेश्टेशन मुझसे बहुत लोगों ने पूछा कि इस फिल्म को आपने क्यों बनाया उसका जवाब मैंने पहले भी दिया था कोई मंदिर बनाता है कोई मजजिद बनाता है कोई होस्पीटल बनाता है मैंने इस फिल्म को बनाने का सोचा कि साइध हमारे देश में इस फिल्म को देख कर के और भी अन्ना गांदी जी और सुवाज जी जैसे लोग पैदा हों यूद को इस्पिरेशन मिले और बच्चों को संसकार मिले क्योंकि जब इसक्रिप्ट हम लोगों ने देखी तो एक नौ साल के बच्चा जब जूट बोलता है और उसकी माँ उसको बताती है और किस तरह संसकार देती है वो सब चीज आप इस फिल्म में देखेंगे और वहीं संसकार एक छोटे से बच्चे के वनमें आखीर तक रहते हैं और वह आगे चल करके देश के लिए एक दिसा बन जाता है कि मेरी स्की लिए सोचती है तो आप सभी को मैं ये भी बताना चाहती हूं कि इस मूवी में इस फिल्म और स्टासम अफ्टर रिनाउंड एक्टर्स लाइक तनीशा मुखल जी गूविन नामदेव शेरत सकसेना किशोर कदम और शेशी स्रिवासव एं मैंनी मोर तो जरूर चाहती हो इनके लिए भी जोरदार तालियां कुछ यहां पर प्रेजेंट हैं कुछ नहीं है और येस दे मूवी इस रिलीजिग ऑन 14th October 2016. 16th. So, मैं अभी मेरा सहुबाग है कि इस फिल्म में गुविन सर जैसे एक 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 हमारे साथ काम किया है, बहुत ही अच्छा पर्फॉमंस किया है, मैं गुविन से रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज आप लाइस पर ये, थांक्यू. प्लीज गिविम अबिग दॉन प्लीज लाइस प्लीज विल्कम शर्ण परमादर्णी एप अन्ना जी को मेरा प्रणा, बाकी और अमारे जो दूसे, मैं तो यहाँ पर मौजुद है हमको मेरा खेड़ाई से अभी नदन ये सच्च मेरी खुशनसीबी है कि आज अन्ना जी हमारे सामने हैं मैं अन्ना जी के साथ हूँ ये मेरी खुशनसीबी है बलकि हम सब की खुशनसीबी है कि अन्ना जी के उपर फिल्म बनी ये मेरी खुशनासी भी है कि इस फर्म में मैंने भी एक अहम करदार निभाया है निभाने का मुझे मौकर में रहे है खुशनासी भी इसलिए कि अन्ना जी हमारे आदर्श है आज के टाइम के हमारे आदर्श है आज के टाइम के जनरेशन के आदर्श है हमारी ताकत है इसी वज़े से पूरा हिंदोस्तान उनके साथ खड़ा हो गया था आज भी खड़ा है मेरी ये शुब कामना है मेरी ये दौा है मेरा ये आशिरवार है कि ये फिर्म बहुत अच्छे इस तर पर रिलीज हो लोगों के दिलों में जगह बनाए और खूब चदे अल दोस्तों अब आपकी इजासे मैं उस शक्षियत को आपके सामने बुलाना चाहता हूं जिस शक्षियत ने हम लोगों को जीने की नहीं प्रेणा दिये कि 2011 के बाद में फिर से तिरंगा जहिंडा के लेके हमारा एक उत्साह एक उम्मीद बहुत जोरों से बढ़ी है देखने का मौका मिले गया तो मुझे बहुत बड़ी खुश नसीब होगी पता नहीं था भगवान ने मुझे इतना बड़ा भाग्य दिया है कि उन पे लिखी फिल्म को मैं लिख पाऊं देख कर पाऊं और अन्ना जी का केडार मैंने अबाथा हूं शायद मेरे माता पिता ने कुछ पुन्यक के होंगे जो आज मुझे ये दिन देखने की नसीब हुआ है मैं सव बार अन्ना जी गा धन्यवाद देता हूं कि मेरे जिसे एक्टर को नो झाल